हर साल जब भी एक नया iPhone Launch होता है तो पुराने जो मॉडल्स है वो discontinue हो जाते हैं। तो इस साल भी iPhone 14 जैसे ही लॉन्च होगा कुछ iPhones Discontinue हो जाएंगे। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कौन से वो मॉडल्स जो discontinue होने वाले हैं एंड कौन से कंटिन्यू रहने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi. It's time for technology. सबसे पहले बात कर लेते हैं iPhone 11 के बारे में। तो iPhone 11 2020 का सबसे हाईएस्ट सेलिंग iPhone था एंड आज भी सबका चहेता iPhone है। इनफैक्ट ये one of the most affordable iPhones है जिनमें iOS 15 आपको देखने को मिलता है। लेकिन according to a report from iDrop News, iPhone 11 इस साल iPhone 14 के लॉन्च के बाद discontinue हो सकता है। तो बेसिकली iPhone 11 के discontinue होने के बाद सारे 4G models Apple के लाइनअप से हट जाएंगे। इनफैक्ट iDrop News का कहना यह भी है कि iPhone 11 के वजह से उनका जो iPhone SE 2022 model था वो इतना बिका ही नहीं, क्योंकि सारे लोग फिर भी iPhone 11 ही परचेज करना चाहते थे। लेकिन अब एप्पल का जो फोकस है वो है iPhone SE 2022 and since वो फोकस वो मेंटेन करना चाहते हैं इसलिए उनको करना ये पड़ेगा कि iPhone 11 को उसके लाइनअप से हटाना पड़ेगा। अब एप्पल की हिस्ट्री अगर हम देखें तो जैसे iPhone 8 2017 में लॉन्च हुआ था वो 3 साल के बाद discontinue हो गया 2020 में एंड यही सेम चीज iPhone 11 के साथ भी हो सकती है, that is 3 साल ऑलरेडी हो चुके हैं एंड इस साल जाके वो discontinue हो जाएगा। अब इसका मतलब ये नहीं कि एप्पल ने अगर iPhone 11 discontinue कर दिया तो उसमें कोई भी iOS updates नहीं आएंगे। तो iPhone 11 में कुछ साल तक और भी iOS updates आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आपके पास iPhone 11 ऑलरेडी है या फिर अगर आप खरीदना चाहते हो बिफोर वो discontinue हो जाए तो आप जरूर खरीद सकते हो। लेकिन पर्सनली मैं रिकमेंड करूंगा आज के तारीख में अगर आप खरीदने का सोच रहे हो तो रादर आपको iPhone 12 कंसिडर करना चाहिए जो आपको एक बेटर वैल्यू फॉर मनी देगा। तो iPhone 12 की अगर हम बात करें तो ये वाला जो मॉडल है वो discontinue नहीं होगा। रादर एक चीज इसमें खुशखबरी ये है कि इसका जो प्राइस है वो ड्रॉप हो सकता है iPhone 14 के लॉन्च के बाद एंड जो प्राइस ड्रॉप है वो मैच करेगा iPhone 11 के प्राइसेस को। अब मैं जानता हूँ सेल एंड ऑफर्स में आपको ये वाला फोन काफी सस्ता मिल रहा था एंड मिल भी रहा है, लेकिन ये बात हो रही है एमआरपी की। That is इस बार एप्पल इसकी एमआरपी डिक्रीज कर देगा टू मैच iPhone 11। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone 12 mini के बारे में। तो ये वाला जो मॉडल है वो लास्ट ईयर ही discontinue हो जाने वाला था, लेकिन अभी तक वो discontinue नहीं हुआ है। चांसेस है कि इस बार 2022 में iPhone 14 के आने बाद iPhone 12 mini discontinue हो जाएगा एंड iPhone 12 Pro के सारे मॉडल्स की अगर हम बात करें तो वो तो ऑलरेडी discontinue हो ही चुके हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone SE 2022 के बारे में। ऑफकोर्स ये तो discontinue होगा ही नहीं क्योंकि इसी साल लॉन्च हुआ है एंड कुछ साल और ये फोन चलेगा। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया कि एप्पल का फोकस है iPhone SE 2022 क्योंकि वो अब कंपीट करना चाह रहे हैं iPhone 11 के सामने। नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone 13 के बारे में। तो एप्पल इस पर्टिकुलर मॉडल को और कुछ साल तक कंटिन्यू कर सकता है। अब इसका मतलब क्या निकलता है? इसका मतलब यही निकलता है कि iPhone 14 का जो अपग्रेड है वो मेजर अपग्रेड हो सकता है कंपेयर टू iPhone 13।
एंड एप्पल ये समझता है कि iPhone 13 को वो कंटिन्यू भी रखेगा तो भी iPhone 14 के सेल्स पे कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा एंड इसीलिए iPhone 13 को और कुछ सालों तक वो कंटिन्यू कर सकता है। एंड अगर iPhone 13 मिनी की बात करें तो वैसे तो मिनी मॉडल्स इतने सक्सेसफुल नहीं रहे थे इन द पास्ट, लेकिन सिंस ये लास्ट मिनी मॉडल है iPhone का एंड इसीलिए एप्पल इसको कंटिन्यू रख सकता है कुछ और सालों तक। एंड लास्टली iPhone 13 प्रो मॉडल्स की बात करें तो जैसे हमको पता है कि हर साल प्रो मॉडल्स डिसकंटिन्यू हो जाते हैं एंड वही सेम चीज़ इस साल भी हो सकती है। That iPhone 14 के लॉन्च के बाद iPhone 13 pro and iPhone 13 pro max discontinue हो सकते हैं। अब डिसकंटिन्यू का मतलब इतना ही है कि एप्पल ने उसको मैन्युफैक्चर करना बंद कर दिया एंड एप्पल डायरेक्टली सेल नहीं कर रहा है। लेकिन ऑफकोर्स आप ऑफलाइन मार्केट से आप खरीद सकते हो, जैसे कि iPhone XR की बात करें तो एप्पल ने उसको डिसकंटिन्यू ऑलरेडी कर दिया है। बढ़िया फोन है, आज भी लोग परचेज करते हैं ये वाला फोन, लेकिन वो ऑफलाइन मार्केट से परचेज करते हैं, डायरेक्ट एप्पल के पास से परचेज नहीं कर सकते। तो इसके पहले कि एप्पल इन आईफोन्स को डिसकंटिन्यू करे, अगर आप इनको खरीदना चाह रहे हो वो भी एप्पल के पास से खरीदना चाह रहे हो तो आप स्टोर या फिर एप्पल की वेबसाइट से खरीद सकते हो। लेकिन अगर आपको ऑफलाइन मार्केट से खरीदना है, अगर आपको अमेजॉन से खरीदना है तो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करें। देखते रहिए ologyntech in hindi। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।